एक राजा बहुत सनकी था उसे सबसे लंबी कहानी सुनने की सनक सवार हुई राजा की हुक्म से मुनादी कराई गई सुनो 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 महराज धिराज का हुक्म है कि जो उसे सबसे लंबी कहानी सुनाएगा उसे रामगर की जागीर तथा एक मुँ मांगाए नाम दिया जाएगा मगर जिसकी कहानी लंबी ना हुई उसे कारावास में भी डाल दिया जाएगा सुनो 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 ये सुनकर दूर दूर से कहानीकार आए परंतु राजा गो संतुष्ट ना कर पाए में जागीर क्यों दूँ धीरे धीरे बहुत से कहानीकार कारावास में बंद कर दिये गए एक कहानीकार की नौजवान बेटे को अपने पिता का कारावास में बंद होना बहुत खला उसमें राजा को सबक सिखाने का मन बना लिया और जा पहुँचा राज जरबार कहानी सुनाने के लिए बोला महराज एक किसान का बहुत बड़ा खेश था उसने जवार बो रखी थी पास ही एक पेड़ पर धेरो चिडियों का जुन रहता था इसलिए जब भी किसान बीज बोने आता चिडियों बीज निकाल कर खा लेती थी एक बार उसने सोचा कि वे खुद अपने खेश की रखवाली करेगा चिडिया भी कौन सी हार मानने वाली थी उन्होंने भी योजना बनाई बस काम असान हो गया एक चिडिया आई खेश में से बीज का दाना चुगा और हो गई फुर। राजा बोला फिर क्या हुआ होना क्या था जी ? फिर एक चिडिया आई दाना चुगा और फुर। फिर आगे क्या हुआ? माराज चिडिया आई दाना चुगा फुर। ठीक है भाई अब आगे भी तो बोलो। वही तो कह रहा हूँ माराज चिडिया आई दाना चुगा और फुर। राजा को फुर्फुर्व सुनकर बोर्यत होने लेगी और बोला ठीक है माल लिया सारी चिडियां आई और उन्होंने सारे दाने चुन लिये अब आगे भी तो बोलो ऐसे कैसे चुगलिये महराज एक एक चिडिया आएगी एक एक दाना चुगेगी सबी दाने खतम होंगे तभी तो कहानी आगे चलेगी एक चिडिया आई दाना चुगा और फुर राजा समझ गया कि आज सेर को सवा सेर मिला है ये कहानी तो कभी खतम ही नहीं हो सकती इसे दंड कैसे दू इसे इनाम देकर ही पिछा चुडाना बेतर है बोला अरे नौजवान तु फुर फुर बंद कर सच्वे तेरी कहानी सबसे लंबी है तुम्हे रामगड की जागीर इनाम में दी जाती परंतु महराज मेरा मूँ मांगा इनाम हाँ हाँ वो भी बोलो तुम्हे क्या चाहिए मेरा इनाम यही है कि आप सभी बंद कहानी कारों को छोड़ दे बिना बात किसी को सताना अच्छी बात थोड़े ही है इससे राय लक्षमी नहराज हो जाती है और देश और राजा दोनों ही नश्च हो जाते है मैं चाहता हूँ कि हमारे वतन पर ऐसी विद्दा कभी ना आए बात तो तुमारी ठीक है हम हुकम सनाते हैं अभी कहानी कारों को बादव छोड़ दिया जाए यह जवक्त बहुत समयदार है हम खोशना करते हैं कि हम राज कुमारी का ब्या इस जवक्त से करेंगे और हमारे बाद यही इस देश के महराज होंगे इस प्रकार यॵक्त ने अपने पिदा को ही नहीं चुड़ाया बलकि सूज बूज से राजा को सही रास्ते पर भी ले आया करते हैं